तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आप ही के चैनल Future Properties में। बहुत समय से आप लोगों की डिमांड आ रही थी, सर जो अपनी शिमला बाईपास रोड पे जो जगन्नाथ एन्क्लेव सोसाइटी है उसकी क्या अपडेट्स हैं। आप में से बहुत सारे लोग ऑलरेडी इस लोकेशन को जानते हैं, बहुत बार आपने हमारी वीडियोस में देखा होगा इस लोकेशन को, और बहुत सारे लोग मुझे पता है कि पहली बार इस सोसाइटी को देख रहे होंगे। तो आप सब लोगों को बता दूं, अभी जिस लोकेशन पे मैं हूँ, जगह का नाम है शिमला बाईपास रोड। अभी हम हैं Bdripur गाँव में। ये आपका आईएसबीटी से तकरीबन तीस किलोमीटर की दूरी पे है, सिटी से थोड़ा हटके है, और एरिया में बोलूं तो ये पूरा ग्रामीण एक एरिया है, उसके अंतर्गत ही आता है। अगर मैं बात करूं, ये जो लोकेशन है ये विकासनगर तहसील के अंतर्गत पड़ता है। अगर मैं यहाँ से नियर बाई लोकेशंस की बात करूं, जो यहाँ के जाने माने प्लेसेस है उनकी बात करूं, तो मेन है यहाँ से चार किलोमीटर की दूरी पे धर्मावाला चौक है, जो कि चार से पांच राज्यों को कनेक्ट करता है। आपका हरियाणा हो गया, हिमाचल हो गया, पंजाब हो गया, उत्तराखंड हो गया और यूपी। आपको मैं इसी वीडियो के अंदर आपको वो रूट भी दिखाऊंगा, वो मैप भी दिखाऊंगा कि पांच कौन कौन से राज्यों को होते हुए जा रही है, जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब मेन जो मैं बात कर रहा था, यहाँ से पांवटा साहिब है, अच्छी जानी मानी वेल नोन लोकेशन है, आपको पता है पांवटा साहिब का गुरुद्वारा, वो यहाँ से तकरीबन बारह किलोमीटर की दूरी पे है। अगर मैं मार्केट की सुख सुविधाओं की बात करूं तो विकास नगर का मार्केट मतलब छह से सात किलोमीटर की दूरी पे विकास नगर मार्केट है, वेल नोन है, सब कोई जानता है, हर कोई जानता है विकास नगर के बारे में। अब मैं बात करूं आपसे कि इसके अलावा अगर यहाँ पे हरबर्टपुर की बात करूं तो हार्डली पांच किलोमीटर, चार पांच किलोमीटर की दूरी पे यहाँ पे हरबर्टपुर का मार्केट भी है। और मेन रोड से अगर मैं बात करूं, जो हमारी ये सोसाइटी है, मेन रोड जो शिमला बाईपास रोड जा रही है, वहां से मात्र सौ डेढ़ सौ मीटर अंदर है। जो हमारी ये सोसाइटी है प्योरली गेटेड सोसाइटी है, जिसमें कि आपको मैं पहले ही बता चुका हूं कि हम लोग बिजली, पानी, पक्की सड़क करके देने वाले। आपको जो रोड देंगे बहुत ही शानदार तीस फीट की मेन एंट्री रोड और आपको लेंस की रोड है पच्चीस फीट की यहाँ पे आपको मिलने वाली है। अभी जो आपने देखा होगा हमारा जो फेज वन का एरिया है, आप देख सकते हैं पूरा डिमार्केशन फेज वन में हो चुकी है। जितनी डिमार्केशन आपको दिख रही है ये फेज वन है, ये हमारा पूरी तरीके से सोल्ड आउट है। अब मैं बात कर लेता हूँ फेज वन के बाद जो हमने आगे काम लॉन्च किया है, जो ये बीच में आपको पगडंडी सी दिखाई दे रही होगी, पतली सी रोड दिखाई दे रही होगी, इसके जस्ट बगल में ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये पेड़ वाला पार्ट और ये बाकी का ये, ये हमारा फेज टू का पार्ट है। इसमें भी हमारे लगभग लगभग फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी बुकिंग्स आ चुकी हैं, ऑलरेडी हमारे एग्रीमेंट हो चुके हैं और कुछ एक चीजें यहाँ पे अभी भी कुछ अच्छे प्लॉट के लिए बहुत सारी चीजें यहाँ पे अवेलेबल हैं। वो तो इन्वेंट्री में आपको शो कर दूंगा, वो सारी चीजें कौन कौन से क्या क्या चीजें यहाँ पे अवेलेबल है, वो तो जब आप आओगे साइट पे वो मैं आपको शो कर दूंगा। अभी हमारे पास कुछ एक दो प्लॉट अभी हमारे पास फेज वन में भी अवेलेबल है। लेकिन मेन बात ये, आप यहाँ पे लें क्यों, क्यों आपको इस सोसाइटी में लेना है, क्यों आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना है। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं कि Dehradun के अंदर एक ग्रामीण एरिया के अंदर मकान बना के रहने का, तो ये एक बहुत अच्छी रेजिडेंशियल लोकेशन आपके लिए हो सकती है। एक ऐसी लोकेशन हो जहां पे इन्वेस्ट करके आपको बहुत ही बेस्ट रिटर्न मिले, तो आपके लिए बोलना चाहूंगा ये सबसे बेस्ट लोकेशन है जहां पे आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलने वाले हैं। ये मैं इतना श्योरिटी के साथ क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जो शिमला बाईपास है आप सब लोग जानते हैं कि ये नया Dehradun है, इसको नया Dehradun के रूप में जाना जाता है, क्योंकि अभी आप Dehradun का जितना भी एरिया देखेंगे, चाहे आप राजपुर रोड चले जाओ, आपको पता है रेट्स क्या है वहाँ पे, रेजिडेंशियल के रेट पचास हजार, साठ हजार, कमर्शियल के रेट लाख डेढ़ लाख रुपए तक के रेट जा रहे हैं। अगर हम सहस्त्रधारा रोड चले जाते हैं पैंतीस चालीस हजार रुपए गज का रेट चल रहा है। एयरपोर्ट भानीवाला किसी भी एरिया के अंदर जाते हैं तो पंद्रह से लेकर अट्ठारह हजार रुपए का रेट है। मतलब Dehradun आपको पता है कि बहुत ज्यादा एक महंगी सिटी हो चुकी है। तो अभी जो डेवलपमेंट बाकी है शिमला बाईपास पे, अभी रेट्स यहाँ पे बहुत कम है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं कि जिस तरह से दिल्ली Dehradun एक्सप्रेसवे है जो कि ढाई घंटे में दिल्ली से लोगों को Dehradun पहुंचाएगा, उसी तरह से दो घंटे में चंडीगढ़ से Dehradun एक एक्सप्रेसवे बनने जा रहा है जो कि फोर लेन हाईवे होगा, चंडीगढ़ से लेके पांवटा साहिब से होते हुए और जो बाहर हमारी मेन ये जो गांव है बद्रीपुर गांव से होते हुए मेदिनीपुर से लेकर और आपका झाझरा चौकी से लेकर आपका बल्लूपुर तक कनेक्ट होने वाला है। ये चार फेज में ये काम कंप्लीशन होगा इसका। अभी जो मेन है, पहला चरण है, जो इसका फर्स्ट फेज है, जो कि आपको इसके अंदर दिखाई दे रहा होगा, आपको वीडियो में भी दिखाई दे रहा होगा कि जो हमारा जो फर्स्ट फेज है वो हमारा पांवटा साहिब से लेकर मेदिनीपुर तक का है। फर्स्ट फेज है, इसमें सबसे ज्यादा डेवलपमेंट होगी। और आपको अभी वीडियो भी दिखाई दे रही होगी कि किस तरीके से यहाँ पे जो है रोड पे मकान टूट रहे हैं, लगातार चौड़ीकरण किस तरह से एनएचएआई अपना काम कर रहा है। और ये 2025 के मिड में ये प्रोजेक्ट जो है कंप्लीट हो जाएगा। कि आपको पता है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है, एनएचएआई का प्रोजेक्ट है। यहाँ से बल्लूपुर चौक जाने में मात्र 20 मिनट का, चंद 20 मिनट में आप सिटी में कनेक्ट कर जाएंगे, वो भी फ्लाईओवर के थ्रू, एलिवेटेड रोड के थ्रू। तो कहीं ना कहीं आपके लिए इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप थोड़ा ज्यादा जमीन लेना चाहते हैं, अपना farmhouse बनाना चाहते हैं, तो देखिए पूरा खुला एरिया है, काफी शांत और पीसफुल माहौल है। आप देखेंगे चारों तरफ पूरी ग्रीनरी है। इस तरफ मैं आपको दिखाना चाहूंगा, इस तरफ भी पूरा गांव है, पूरी अच्छी तरीके से बसावट है। मेरे दूसरी तरफ देखेंगे तो यहाँ पे भी तो ये पूरी दोनों साइड गांव है। मैं आपको इसीलिए छत से पूरा होल व्यू दिखा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि यहाँ पे किस तरह का एटमॉस्फेयर है, किस तरह का यहाँ पे प्राकृतिक जो वातावरण है। सड़क के दूसरी साइड आप देखेंगे तो बहुत ही सुंदर सा ये शिवालिक का जंगल है जो कि अपना रिजर्व फॉरेस्ट है, पूरी फॉरेस्ट बेल्ट है। तो कहने का मतलब है कि बहुत ही ज्यादा एक वेल, बहुत अच्छी लोकेशन है ये। अब मैं आपको बात करूं यहाँ पे प्लॉट के साइज आपको क्या-क्या मिलने वाले हैं। हमारी प्लॉटिंग के अंदर आपको 100 गज, 150 गज, 200 गज, 500 गज, आप जितना मर्जी उतना ले सकते हैं। यानी कि हर तरीके का, मतलब जैसे आपकी पॉकेट अलाउ करती है, हर टाइप की Property हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है। अगर मैं और क्या फैसिलिटीज हम देंगे आपको, ऐसा क्या अट्रैक्शन का पॉइंट है जो हमारे साथ आप यहाँ पे प्लॉट बुक करें, तो यहाँ पे एक बीघा में, जैसे कि हमने पहले भी आपको प्रॉमिस किया कि एक बीघे में Park आपको पूरा अच्छे से डेवलप करके देंगे। और भगवान श्री जगन्नाथ का, क्योंकि बद्रीपुर ये गांव है, भगवान श्री जगन्नाथ का एक मंदिर बना के हम इस सोसाइटी के अंदर आपको देने वाले हैं। सोसाइटी का जो थीम है वो श्री जगन्नाथ धाम है। अब मैं चाहता हूं कि आप लोग जल्दी से इस दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करें, जल्दी से यहाँ पे अपना प्लॉट बुक करें। बाकी अभी मैं आपको जो मेन चीज है, एक बार आपको धर्मावाला चौक पूरा विजिट करवा देता हूँ कि कैसे कैसे कौन कौन सी कनेक्टिविटी यहाँ से रहने वाली है। मेदिनीपुर पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेदिनीपुर कहाँ से वो जो रोड है पुरानी शिमला बाईपास से लेकर कहाँ से वो रोड टर्न होने वाली है, ये दोनों पॉइंट मैं आपको दिखा देता हूँ। फाइनली अभी हम है धर्मावाला चौक पे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि धर्मावाला चौक बहुत बढ़िया लेवल पे ये डेवलप होने जा रहा है। जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे इस साइड, तो ये जो रास्ता जा रहा है जो कि आपको सामने दिख रहा होगा हरिद्वार, ऋषिकेश और Dehradun के लिए ये वाला रास्ता जा रहा है सामने। और अगर आपको निकलना है जो है बड़कोट, यमुनोत्री, विकासनगर, डाक पत्थर, सेलाकुई और Dehradun के लिए भी ये रास्ता जाता है, तो आप यहाँ से होते हुए जाएंगे आप। और अगर आप जाना चाहते हैं नाहन, शिमला, पांवटा, यमुनानगर, चंडीगढ़, तो ये रास्ता आपका है पांवटा साहिब, जो कि चंडीगढ़ से फोर लेन एक्सप्रेसवे बन के आ रहा है। और जैसे मैंने आपको बताया कि यहीं से आप जो है दिल्ली भी कनेक्ट हो सकते हैं, यहीं से आप यूपी भी कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये वाला जो रास्ता है आपका बेहट सहारनपुर को ये रास्ता जा रहा है अंबाला, यमुनानगर वगैरह होते हुए यूपी, और यही यही रास्ते से आप दिल्ली भी निकल सकते हैं। यानी कि आप देखिए कि कितने सारे राज्यों को ये प्लेस जो है कनेक्ट करता है। आज की डेट की ये सेंटर लोकेशन हो चुकी है। और मैं आपको बताऊं इस एरिया में बहुत तेजी से जो है डेवलपमेंट हो रहा है। अभी हम हैं मेदिनीपुर गांव में, तो जैसे मैंने बताया पांवटा साहिब से लेकर मेदिनीपुर तक की ऑन रोड पूरी शिमला बाईपास रोड पे ही ये आ रहा है, मतलब ये रोड ही चौड़ी हो रही है। सामने आपको दिख रहा होगा नेशनल हाईवे का पिलर है, ये लास्ट वाला पिलर है यहाँ तक इस रोड का, क्योंकि आपको ये वाला जो पार्ट दिख रहा होगा, ये जो गार्डन था इसमें पूरा बगीचा था, तो ये पूरा आप देख रहे हैं कट चुका है ये। और यहाँ से जो रोड है यहाँ से घूम जाएगी और यहाँ से पीछे जो है गाँव में अंदर चली जाएगी ये रोड। और ये आपको सामने जो दिख रहा होगा ये इंग्लिश मीडियम स्कूल है और ये बगल में मेदिनीपुर का शिव मंदिर है। यहाँ से ही पूरा ये एलिवेटेड शुरू हो जाएगा मैक्सिमम पार्ट। अब यहाँ से जो बल्लूपुर चौक तक का है मैक्सिमम पार्ट एलिवेटेड रहने वाला है, क्योंकि बीच में बहुत सारी ड्राई रिवर्स हैं जिसमें बरसातों में पानी आता है। पूरा शिमला बाईपास के दस बारह गांव हैं जो बीच के सारे ये बाईपास हो जाते हैं, चाहे सभा वाला हो गया, चाहे शेखों वाला हो गया, जाटों वाला हो गया, ये सारे के सारे एरियाज जो है यहाँ से बाईपास हो जाते हैं और काफी ये रास्ता जो है शॉर्ट हो जाता है। तो ये रही पूरी डिटेल इसकी। पूरा Bdripur गाँव आपने अच्छे से देख लिया है, पूरा सारे क्लिप्स के जरिए आपने जान लिया, समझ लिया। और बाकी आप अगर इसी तरह की वीडियो चाहते हैं तो हमें दिए गए नंबर पे कॉल करें। बाकी मेन चीज अब आती है रेट को लेकर, तो आप जज करिए रेट क्या हो सकता है यहाँ पे, दस हजार, नौ हजार, आठ हजार। तो मैं आपको बता दूं अगर आप यहाँ पे सिंगल साइड का प्लॉट बुक करते हो रेट रहने वाला है सात हजार पांच सौ रुपए, और डबल साइड रोड का प्लॉट बुक करने वाले हैं तो रेट रहने वाला है आठ हजार दो सौ रुपए। तो ये दो रेट है हमारे पास जिसमें आप हमारे साथ प्लॉट बुक कर सकते हैं। बाकी आप जल्दी से साइट विजिट के लिए कॉल करें दिए गए नंबरों पे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।